तो आपने देखा कि भारशील निर्देशांकों के अंतर्गत प्रश्नों को किस प्रकार से हल किया जाता है, कौन-कौन से उसमें फॉर्मूले यूज किए जाते हैं और कितने उसके प्रकार हैं। अब जो हमारा अगला महत्वपूर्ण निर्देशांक है वो है जीवन निर्वाह निर्देशांक, जिसके बारे में आ, कुछ छोटी-मोटी बातें हमने पहले भी जान ली है। जीवन निर्वाह निर्देशांक में क्या होता है कि लोगों के जीवन का जो स्तर है, चाहे वो आय व्यय से संबंधित हो, उनकी आय से संबंधित हो, उनके रहन सहन से संबंधित हो, उनके उपभोग की वस्तुओं से संबंधित हो, ये सारी जो चीजें हैं वो उनके जीवन निर्वाह निर्देशांकों के अंतर कैलकुलेट कर ली जाती है। अब अगर हम जीवन निर्वाह निर्देशांकों की बात करें तो इसे हम उपभोक्ता मूल्य निर्देशांक भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि उपभोक्ता के जीवन की जो स्थितियां होती है, जो स्तर होता है, वास्तव में हम उसी की कैलकुलेशन इसके अंतर्गत करते हैं। इसीलिए हम जीवन निर्वाह निर्देशांक या फिर उपभोक्ता मूल्य निर्देशांक भी इसे कहते हैं। हाँ, इसके अंदर हम ये देख सकते हैं कि कौन-कौन सी उपयोगिता होती है, क्यों जीवन निर्वाह निर्देशांक या उपभोक्ता मूल्य निर्देशांक की कैलकुलेशन की जाए, क्या जरूरत है। तो एक तो इस कैलकुलेशन से हमको वर्ग विशेष के लोगों का रहन सहन का स्तर पता चल जाता है। हालांकि हमने दोष के अंतर्गत देखा था कि एक ही तराजू में सबको तौल देना या यह कह देना कि जीवन निर्वाह निर्देशांक अमुक है और सभी वर्ग पर यह लागू होता है, कहीं ना कहीं गलत है। लेकिन अगर हम ये कहें कि वर्ग विशेष के लिए हम जीवन निर्वाह निर्देशांक की कैलकुलेशन करते हैं तो वो उस समय उपयोगी हो जाएगा जब हमको उस वर्ग का जो जीवन स्तर था उसमें क्या परिवर्तन आया है, इसकी अगर हमको ज़रूरत पड़ती है तो उसको कैलकुलेट करने के लिए यहाँ हम जीवन निर्वाह निर्देशांकों का प्रयोग कर लेते हैं। दूसरी इसकी उपयोगिता हम ये कह सकते हैं कि व्यय में होने वाले जो परिवर्तन है उनका वस्तु के मूल्य पर क्या प्रभाव पड़ा है। हमने जब मांग और पूर्ति वाले चैप्टर में देखा था कि जैसे जैसे किसी वस्तु की मांग बढ़ती जाती है तो उसकी पूर्ति जो है वो कम होती जाती है। या एक इसका पहलू हम ये भी देख सकते हैं कि मांग बढ़ रही है तो जो उत्पादक या विक्रेता होते हैं वो प्रयास करते हैं कि वस्तु की कीमत बढ़ा दें, क्योंकि कीमत बढ़ाएंगे तो मांग कम हो जाएगी। अब क्योंकि पूर्ति को वो एडजस्ट कर नहीं पा रहे, सप्लाई कर नहीं पा रहे हैं, तो एक कहीं ना कहीं ये कंसेप्ट भी यहाँ पर मैच करता है कि यहाँ पर व्यय में होने वाले परिवर्तन का मूल्य में होने वाले परिवर्तन से संबंध स्थापित किया जाता है कि अगर उपभोक्ता के व्यय में परिवर्तन हुआ है तो क्या कारण था, वस्तु का मूल्य कम हुआ था इसलिए व्यय में परिवर्तन हुआ, या कोई अन्य कारण था, तो ये बात पता चल जाती है। तीसरा ये है कि वेतन या महंगाई भत्ता ऐसा अगर कुछ कैलकुलेशन करना है तो यहाँ पर जो वेतन भोगी लोग हैं जिनको महंगाई भत्ता जुड़कर मिलता है, उनके लिए एक जीवन निर्वाह कैलकुलेशन से जब हम उनके आय का स्तर पता लगा लेते हैं, उनकी आर्थिक स्थिति का स्तर पता लगा लेते हैं, तो वहाँ पर शायद वेतन, महंगाई भत्ते और अन्य जो भत्ते उनको मिलते हैं उसमें क्या परिवर्तन लाया जाए, कितना बढ़ाया जाए, क्या किया जाए, इसकी जो कैलकुलेशन होती है वो भी आसान बन जाती है। साथ ही हम देखते हैं कि मजदूरी निर्धारण की जब बात आती है, क्योंकि मजदूरी जब किसी मजदूर को मजदूरी दी जाती है तो वहाँ पर भी उस मजदूरी को बढ़ाना या घटाना है देखने से पहले उस मजदूर का अभी तक का जीवन स्तर क्या है, कैसा है, क्या उसमें सुधार की संभावनाएँ हैं या ज़रूरत है, आवश्यकता है, इसके आधार पर जब हमको इसकी कैलकुलेशन करनी होती है मजदूरी निर्धारण के लिए तो हम मजदूर के जीवन स्तर को देखते हैं कि कैसा है। तो उसकी कैलकुलेशन कैसा है ये देखने के लिए हमको जीवन निर्वाह निर्देशांक की ज़रूरत पड़ती है। तो ये भी इसकी एक उपयोगिता कही जा सकती है। फिर हम ये भी देखते हैं कि मुद्रा की क्रय शक्ति कितनी है, कैसे, जैसे हमने अभी देखा कि सौ रुपए में अगर हम आज दो किलो शक्कर खरीद पा रहे हैं तो ज़रूरी नहीं कि चार साल बाद भी हम खरीद लें, या आज हम सौ रुपए में दो किलो शक्कर ही खरीद पा रहे हैं, लेकिन हो सकता है चार साल पहले हम तीन चार किलो खरीद लेते होंगे। तो मुद्रा, ऐसा नहीं कि शक्कर का रेट बढ़ गया, दाल का रेट बढ़ गया, तेल का रेट बढ़ गया, ऐसा नहीं है। एक्चुअली हम इसको ऐसा कह सकते हैं कि मुद्रा की जो क्रय शक्ति है वो कम हो गई। सौ रुपए में पहले हम चार किलो शक्कर खरीदते थे, लेकिन अब वो सौ रुपए की वैल्यू घट गई, शक्कर वही है। हम ये कह सकते हैं कि मुद्रा की जो वैल्यू थी वो घट गई, उसकी जो क्रय करने की क्षमता थी, क्रय करने की जो शक्ति थी घट गई। तो मुद्रा की क्रय शक्ति में क्या परिवर्तन आ रहा है, इसकी कैलकुलेशन भी हम निर्देशांकों के अंतर्गत करते हैं। वैसे ही हम यहाँ पर देखते हैं कि वास्तविक आय को निश्चित करने के लिए जो औसत आय जो होती है उसमें से बहुत सारे व्यय, बहुत सारी चीज़ों को घटा लेने के बाद जो आय है वो वास्तविक आय है। तो एक्चुअली वास्तविक आय जो है उसी को हम किसी व्यक्ति की वो आय मानते हैं जिसके आधार पर या फिर जितना है उसी के आधार पर वो बजट बनाता है और उसके बाद वो जीवन निर्वाह करता है। तो वास्तविक आय क्या निश्चित की जाए या उसमें परिवर्तन को अगर देखना है तो उन सब के लिए जीवन निर्वाह निर्देशांक जो होता है वो उपयोगी होता है। तो यहाँ हमने बात कही कि क्या उपयोगिता है, क्यों जीवन निर्वाह निर्देशांक की कैलकुलेशन की जाए। अब हम देखते हैं कि जब हम जीवन निर्वाह निर्देशांक की रचना करेंगे, उसकी कैलकुलेशन करेंगे तो क्या कौन-कौन से मेथड्स हम वहाँ पर यूज़ करेंगे। तो यहाँ हम देखेंगे कि दो तरह के मेथड्स हम यहाँ यूज़ करेंगे। एक होगा समूह व्यय रीति या भारित समूह रीति और दूसरा जो होगा वो होगा पारिवारिक बजट रीति या भारित समूह रीति। तो जब हम समूह व्यय रीति का प्रयोग करेंगे या पारिवारिक बजट रीति का प्रयोग करेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मेथड्स, बहुत सारे अलग-अलग फॉर्मूले हमको यूज करने पड़ेंगे और इनके जो प्रश्न होंगे उनको बनाने का तरीका भी अपने आप में अलग-अलग होगा। तो आइए देखते हैं कि हम किन-किन सूत्रों का प्रयोग करेंगे और उनके आधार पर हम विभिन्न प्रश्नों को कैसे हल करेंगे।
समूह व्यय रीति अथवा भारित समूह रीति के आधार पर निर्देशांकों की गणना करने के लिए सबसे पहला स्टेप होगा। इसमें आधार वर्ष में उपभोग की गई वस्तु की मात्रा यानी कि Q0 और आधार वर्ष के मूल्य यानी कि P0 को गुणा करके इनके गुणनफलों का योग यानी समेशन P0 Q0 प्राप्त किया जाएगा।
उसके बाद आधार वर्ष की मात्रा यानी कि Q0 एवं चालू वर्ष की कीमत यानी P1 का गुणा करके गुणनफलों का योग ज्ञात किया जाएगा, यानी कि हमें समेशन P1 Q0 प्राप्त हो जाएगा। और उसके बाद फॉर्मूला यूज़ किया जाएगा, चालू वर्ष का निर्देशांक बराबर चालू वर्ष चालू वर्ष का समूह व्यय बटे आधार वर्ष का समूही व्यय गुणित 100 यानी P01 is equal to summation P1 Q0 upon summation P0 Q0 into hundred. समूह व्यय रीति द्वारा निर्देशांक की गणना के लिए दिए गए प्रश्न में वस्तुएँ दी गई हैं, उनके उपभोग की मात्रा दी गई है 1985 में और इकाइयाँ दी गई हैं। उसके बाद कीमतें दी गई हैं 1985 की और 1986 की। इसके आधार पर जब हम समूह व्यय रीति द्वारा निर्देशांक की गणना करेंगे तो वहाँ पर हम जिस टेबल का निर्माण करेंगे उस टेबल में हम सात कॉलम बनाएँगे, जिसमें पहले कॉलम में वस्तुएँ लिखी जाएँगी, दूसरे कॉलम में हम उपभोग की मात्रा को अंकित करेंगे यानी जिसे हम क्यू ज़ीरो से प्रदर्शित करते हैं। तीसरे कॉलम में हम इकाई लिखेंगे कि जो उपभोग की मात्रा दी गई उनकी इकाइयाँ क्या है। चौथे कॉलम और पांचवें कॉलम में हम कीमत लिखेंगे 1985 और 1986 के, जिसमें से 1985 की कीमत को हम P0 और 1986 की कीमत को हम P1 से प्रदर्शित करेंगे। और उसके बाद के कॉलम में हम इनकी कैलकुलेशन लिखेंगे यानी कि P0 Q0 और P1 Q0 को लिखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम वस्तुओं को अंकित कर लेते हैं। यहाँ पर वस्तुएँ हैं गेहूँ, चावल, चना, अरहर, घी और शक्कर। इनके उपभोग की जो मात्रा है वो है पांच क्विंटल, गेहूँ की पांच क्विंटल, चावल की पांच क्विंटल, चना की एक क्विंटल, अरहर की तीन क्विंटल, घी की पांच किलोग्राम और शक्कर की अस्सी किलोग्राम। अब इनकी इकाइयाँ हम देख रहे हैं कि गेहूँ, चावल, चना और अरहर की जो इकाइयाँ हैं वो प्रति क्विंटल में दी गई हैं, लेकिन घी और शक्कर की जो इकाई है वो प्रति किलोग्राम में दी गई है। अब यहाँ पर हम कीमत देखें तो 1985 की जो कीमत है जो प्रश्न में दी गई है उसे हम वैसे का वैसा यहाँ पर नोट कर लेंगे, तो वो है 100, 280, 128 एंड 2 और कीमत अगर हम देखें तो वो हो जाएगी 125, 250, 100, 180, 10 एंड 3। नेक्स्ट कॉलम में क्योंकि हमको P0 Q0 की जरूरत पड़ेगी, तो क्योंकि P0 है हमारे पास और Q0 भी है, हम इसको मल्टीप्लाई करते जाएंगे। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जब हम इसको P0 और Q0 को जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये 5 into hundred is equal to five hundred, five into two hundred equal to one thousand, one into eighty is equal to eighty, three into one twenty is equal to one three hundred sixty और
Eight into five is equal to forty और into two equal to one sixty. Summation की हमको ज़रूरत पड़ेगी फॉर्मूले में तो हम इसका समेशन निकाल लेते हैं। Summation P zero Q zero is equal to two thousand one hundred forty. Next column में हम P one Q one calculate करेंगे। जो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि Q P one Q zero calculate करेंगे। यहाँ हम देख रहे हैं कि Q0 भी है हमारे पास और P1 भी है, तो हम इसको कैलकुलेट करते चले मल्टीप्लाई करके, तो ये हो जाएगा five into one hundred twenty five six hundred twenty five, five into two fifty one thousand two hundred fifty, one into one hundred one hundred, three into one eighty five forty, five into ten fifty, eighty into three two forty. तो ये हो जाएगा summation P zero Q zero is equal to two thousand eight hundred five. अब चालू वर्ष का निर्देशांक हमें निकालना है और समूह व्यय रीति से जब हम चालू वर्ष के निर्देशांक की कैलकुलेशन करते हैं तो हम फॉर्मूला यूज करते हैं चालू वर्ष का समूही व्यय बटे आधार वर्ष का समूही व्यय इंटू हंड्रेड। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चालू वर्ष का जो समूह है, या हम इसे इस तरह से भी कह सकते हैं summation P one Q zero upon summation P zero Q zero into hundred. तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जब हम इसमें इसके वैल्यू को पुट करेंगे तो ये हो जाएगा two thousand eight hundred five upon two thousand one hundred forty into hundred is equal to one one hundred thirty one point zero eight. पारिवारिक बजट रीति अथवा भारित समूह मूल्यानु अथवा भारित मूल्यानुपात विधि के द्वारा निर्देशांकों के कैलकुलेशन के लिए सबसे पहले प्रत्येक वर्ष के चालू वर्ष की कीमत P1 का उसकी आधार वर्ष की कीमत P0 के आधार पर मूल्यानुपात यानी कि R calculate किया जाएगा और इसके कैलकुलेशन के लिए जो फॉर्मूला यूज किया जाएगा वो होगा मूल्यानुपात बराबर चालू वर्ष की कीमत बटे आधार वर्ष की कीमत गुणित सौ, R equal to P one upon P zero into hundred. उसके बाद प्रत्येक वस्तु पर किए गए व्यय का प्रयोग इसके भार के रूप में किया जाएगा, यानी कि W ज्ञात कर लिया जाएगा और प्रत्येक वस्तु के आधार वर्ष में कीमत P0 का उसकी उपभोग की मात्रा यानी Q0 से गुणा कर दिया जाएगा। इस प्रकार P0 Q0 को भार के रूप में प्राप्त कर लिया जाएगा। प्रत्येक वस्तु का मूल्यानुपात यानी कि R उसके कुल व्यय P0 Q0 और संबंधी भार यानी W से गुणा करके फिर इनके गुणनफलों का योग प्राप्त कर लिया जाएगा, यानी कि समेशन RW प्राप्त हो जाएगा। भारों का योग होगा समेशन W और उसके बाद हम जिस फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे वो होगा
मूल्यानुपातों एवं भारों के गुणनफल का योग बटे भारों का योग, यानी P zero one is equal to summation R W upon summation W. आइए सूत्र पर आधारित कुछ प्रश्नों को हल करते हैं। पारिवारिक बजट रीति अथवा भारित मूल्यानुपात विधि के द्वारा जब हम निर्देशांक की गणना करेंगे तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो प्रश्न दिया गया है उसमें व्यय का प्रतिशत दिया गया है वर्ष 1980 और 1986 का। और उसके साथ खाद्यान्न दिया गया है, प्रतिशत में दिए गए हैं, ये सब सब राशियाँ प्रतिशत में दी गई हैं। खाद्यान्न, किराया, ईंधन, वस्त्र और विविध इनके प्रतिशत दिए गए हैं वर्ष 1980 और 1986 दोनों में। यहाँ पर 1980 की तुलना में वर्ष 1986 का जीवन निर्वाह व्यय निर्देशांक क्या था, ये हमको कैलकुलेट करना है। परीक्षा के दृष्टिकोण से ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जब हम इसके कैलकुलेशन के लिए टेबल का निर्माण करेंगे तो यहाँ पर हम सिक्स कॉलम का एक टेबल बनाएँगे, जिसमें से पहले कॉलम में हम उन मदों को लिखेंगे जो हमें यहाँ पर दी गई हैं, जैसे और दूसरे कॉलम और तीसरे कॉलम, दोनों कॉलम में हम मूल्य को लिखेंगे। तो दूसरा जो कॉलम होगा वो वर्ष 1980 का मूल्य होगा और तीसरा जो कॉलम होगा वो वर्ष 1986 का मूल्य होगा। वर्ष 1980 के मूल्य को हम P0 और 1986 के मूल्य को हम P1 से प्रदर्शित करेंगे। अब चौथा जो हमारा कॉलम होगा वो मूल्यानुपात यानी कि R का होगा, जिसका फॉर्मूला है P1 upon P0 into hundred. पांचवा जो कॉलम होगा वो वेट का होगा यानी कि भार का, और छठवां जो कॉलम होगा वो होगा गुणनफल यानी R को W से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब हम देखते हैं कि मदों में क्या क्या है, उसको हम लिखते चले। खाद्यान्न, किराया, ईंधन, वस्त्र और विविध व्यय। सेकंड कॉलम में हमने देखा कि हम यहाँ 1980 का जो मूल्य है वो लिखेंगे, जो कि प्रश्न में दिया गया है 150, 40, 60, 40 और 10। थर्ड कॉलम में हम 1986 का मूल्य लिखेंगे, जिसे हम P1 से प्रदर्शित कर रहे हैं। तो ये हो जाएगा खाद्यान्न 200, किराया 60, ईंधन 90, वस्त्र 90 और विविध जो व्यय है वो है 30। फोर्थ कॉलम में क्योंकि हमको मूल्यानुपात कैलकुलेट करना है और इसके लिए फॉर्मूला हमने यहाँ पर एक बार लिख दिया है P1 one upon P zero into hundred, तो इसके अकॉर्डिंग हम कैलकुलेशन करके यहाँ पर लिखते चलेंगे। तो यहाँ पर खाद्यान्न के लिए हो जाएगा 200 upon one fifty into hundred is equal to one thirty three, sixty upon forty into hundred is equal to one fifty, ninety upon sixty into hundred is equal to one fifty, ninety upon forty into hundred is equal to two hundred twenty five, thirty upon ten into hundred equal to three hundred.
अब भार वाले कॉलम में हमें भार लिखने के लिए, जैसे कि हमने देखा वीडियो में कि हमने जाना था कि प्रत्येक वस्तु पर किए गए जो व्यय है इसका प्रयोग हम भार के रूप में करते हैं, और जो कि यहाँ पर व्यय के प्रतिशत के रूप में दिए गए हैं। तो प्रतिशत के आधार पर हम व्यय निकालकर यहाँ पर उसे भार के रूप में अंकित कर लेंगे। जैसे खाद्यान्न 40 प्रतिशत यानी कि 40, और किराया 20 प्रतिशत यानी कि 20, ईंधन 10 प्रतिशत यानी कि 10 और वस्त्र 20 प्रतिशत यानी कि 20 और विविध व्यय 10 प्रतिशत यानी कि 10 यहाँ पर भार के रूप में आएगा। जब हम इसका टोटल निकालेंगे, समेशन करेंगे तो summation W is equal to hundred हो जाएगा। अब नेक्स्ट कॉलम में क्योंकि हमको गुणनफल लिखना है R into W, यानी हमने यहाँ पर जो मूल्यानुपात निकाला है और भार जो निकाला है दोनों का मल्टीप्लिकेशन, तो ये हो जाएगा 133 into forty is equal to 5320, 150 into 20 3000, 150 into 10 1500, 225 into 20 4500, 300 into 10 3000। इसका जब हम समेशन कैलकुलेट कर लेंगे, summation R W is equal to 17,320, तो ये हो जाएगा P zero one is equal to, क्योंकि इसका फॉर्मूला है P zero one is equal to summation W R upon summation W, और इसको जब हम फॉर्मूले में इसकी वैल्यूज रखेंगे तो ये हो जाएगा 17,320 अपॉन 100, तो इसकी वैल्यू हमें मिल जाएगी one seventy three point two zero। तो हमने देखा कि 1980 की तुलना में 1986 का जो जीवन निर्वाह व्यय निर्देशांक था वो हमें 173.20 प्राप्त हो गया है।
अब औद्योगिक उत्पादन निर्देशांक की बात करें तो इसके अंदर हम ये देखते हैं कि उद्योगों में जो उत्पादन हो रहा है उसमें क्या परिवर्तन आ रहा है, यानी कि समय के अनुसार उसमें क्या परिवर्तन आ रहा है। कोई भी उद्योगपति अपने उत्पादन की जो व्यवस्था है उसको देखने के लिए गत वर्ष चालू वर्ष में लगातार एक तुलनात्मक अध्ययन करते रहता है। वो देखता है कि उसका उत्पादन किस तरह से परिवर्तित हो रहा है। बाजार में जब वस्तु की मांग और कीमतों के आधार पर पूर्तियों को समायोजित करना पड़ता है, यानी सप्लाई मार्केट को जब देनी पड़ती है, तो वहां पर जो सबसे महत्वपूर्ण रोल रहता है वो रहता है उत्पादन का। अगर वस्तुओं का प्रॉपर प्रोडक्शन हुआ है, अच्छे से उत्पादन हुआ है, तो जल्दी से किसी बाजार की मांग के अनुरूप उसकी पूर्ति को बढ़ाया जा सकता है या वहां तक ले जाकर समायोजित कर किया जा सकता है। तो ये कुछ ऐसे कारण होते हैं जब एक उद्योगपति हमेशा ये प्रयास करता है कि वो उसको बहुत अच्छे से जानकारी हो कि वहाँ पर जो उत्पादन हो रहा है उसकी वास्तविक स्थिति क्या है।
उत्पादनों में क्या परिवर्तन है, उत्पादन में कमी हो रही है या वृद्धि हो रही है, तो इन सभी आंकड़ों को वो जानने के लिए यहाँ पर औद्योगिक उत्पादन निर्देशांक का प्रयोग वो करता है। साथ ही उत्पादन का जो कार्य होता है वो कहीं ना कहीं रोजगार से भी कनेक्ट रहता है, रोजगार से भी जुड़ा हुआ रहता है। तो रोजगार की क्या स्थिति वहाँ पर बन सकती है, या फिर ये कह सकते हैं कि आ, किसी उत्पादन कार्य में या किसी उद्योग में श्रमिकों की आवश्यकता कितनी है, ये डिपेंड करता है कि उत्पादन कितना हो रहा है या भविष्य में उत्पादन को बढ़ाना है या घटाना है। इसके आधार पर ये निश्चित किया जाएगा कि श्रमिकों की संख्या में वृद्धि करना है या श्रमिकों की छटनी करनी है या कमी करना है। तो कहीं ना कहीं रोजगार से भी ये जुड़ा हुआ नजर आता है। तो जब हम यहाँ पर औद्योगिक उत्पादन निर्देशांक की कैलकुलेशन करते हैं तो इसकी अपनी कुछ विधियां हैं और कुछ फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं। आइए देखते हैं कि औद्योगिक उत्पादन निर्देशांक में किन फॉर्मूलों का प्रयोग किया जाता है और इस पर आधारित प्रश्नों को देखते हैं।
औद्योगिक उत्पादन निर्देशांक की गणना के लिए जिस सूत्र का हम प्रयोग करेंगे वो इस प्रकार होंगे। औद्योगिक उत्पादन निर्देशांक की रचना का सूत्र होगा index number is equal to summation P1 Q1 upon summation P0 Q1। शुद्ध उत्पादन में होने वाले परिवर्तनों को स्पष्ट करने के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे। Index number is equal to P1 Q1 minus P1 Q1 upon P0 Q0 minus P0 Q1 into hundred. यहाँ पर कैपिटल P जो होगा वो होगा price of output of an industry, उद्योगों के उत्पादन का मूल्य। कैपिटल Q जो होगा वो होगा quantity of the output of an industry, उद्योगों के उत्पादन की मात्रा। P होगा उद्योगों में प्रयुक्त साधनों का मूल्य, price of the input of an industry. Small q होगा quantity of the input of an industry, उद्योगों में प्रयुक्त साधनों की मात्रा। वन जो है वो वर्तमान वर्ष यानी कि करंट ईयर को दर्शाएगा और जीरो जो है वो आधार वर्ष यानी कि बेस ईयर को दर्शाएगा। मुद्रास्फीति सूचकांक। मुद्रास्फीति सूचकांक को एक ऐसी अवस्था के रूप में बताया जा सकता है जिसमें कि सामान्य कीमत स्तर में लगातार वृद्धि देखने को मिलती है। कीमतों में थोड़ी सी वृद्धि या एक अनियमित कीमत वृद्धि मुद्रास्फीति नहीं कही जा सकती। कीमतों में लगातार और काफी वृद्धि को ही मुद्रास्फीति कहा जा सकता है। अन्य शब्दों में मुद्रास्फीति का तात्पर्य उस स्थिति से है जिसमें किसी देश के सामान्य कीमत स्तर में वृद्धि एक लंबे समय के दौरान होती है। सामान्यतः मुद्रास्फीति को थोक कीमतों के आधार पर मापते हैं। थोक कीमत सूचकांक में निरंतर वृद्धि मुद्रास्फीति की दशा को दर्शाती है। उदाहरण के लिए यदि थोक कीमत सूचकांक 2004-5 आधार वर्ष में 100 से बढ़कर 2014 में 150 हो जाता है और यदि कीमत में वृद्धि उस दौरान स्थिर रहती है
जैसे प्रति व्यक्ति सामान्य कीमत स्तर में वृद्धि पाँच या दस प्रतिशत हो तो यह मुद्रास्फीति की एक दशा मानी जाएगी और यह मुद्रा के मूल्य या मुद्रा की क्रय शक्ति में होने वाले निरंतर क्षय को दर्शाती है। यदि कीमत सूचकांक बढ़कर 100 प्रतिशत हो जाए तो मुद्रा का मूल्य या मुद्रा की क्रय शक्ति कम होकर आधी हो जाती है। यदि लोगों की मुद्रा आय स्थिर है तो कीमत स्तर में 10 प्रतिशत की वृद्धि लोगों की क्रय शक्ति में 10 प्रतिशत की कमी को दर्शाती है। इसलिए अक्सर हम कर्मचारियों को सरकार को महँगाई भत्ते के लिए परेशान करते देखते हैं, ताकि मुद्रास्फीति के विभिन्न समयों के दौरान क्रय शक्ति में होने वाली कमी को पूरा किया जा सके। मुद्रास्फीति के दर में गिरावट कीमत स्तर में होने वाली कमी को नहीं दर्शाती। मुद्रास्फीति को सामान्य कीमत स्तर में होने वाली प्रतिशत वृद्धि के रूप में मापते हैं, जैसे 2013 में 100, 2014 में 115 कीमत स्तर में एक वर्ष के दौरान होने वाली वृद्धि को दर्शाते हैं, जबकि वर्ष के दौरान कीमतें बढ़ती प्रतीत होती हैं, लेकिन वे एक वर्ष के प्रत्येक सप्ताह में समान गति या समान दर से नहीं बढ़ती। कीमत सूचकांक में सप्ताह से सप्ताह का सापेक्ष परिवर्तन मुद्रास्फीति की दर को मापता है। मुद्रास्फीति की दर बराबर A two minus A one upon A one into hundred. यहाँ ए वन बराबर पहले सप्ताह के लिए थोक कीमत सूचकांक, ए टू बराबर दूसरे सप्ताह के लिए थोक कीमत सूचकांक। इस प्रकार वर्ष के दौरान मुद्रास्फीति की दर या तो बढ़ सकती है या फिर घट सकती है। यह मुद्रास्फीति की गति में केवल वृद्धि या कमी को दर्शाती है या मुद्रास्फीति की गति में कमी या वृद्धि को, न कि कीमत स्तर में गिरावट को। उदाहरण के लिए यह मुद्रास्फीति की दर पहले सप्ताह में पाँच प्रतिशत हो सकती है और दूसरे सप्ताह में चार प्रतिशत हो सकती है। पाँच प्रतिशत से चार प्रतिशत तक की गिरावट को कीमत स्तर में गिरावट नहीं समझना चाहिए। यह केवल गति में उस गिरावट को दर्शाती है जिस पर कीमतें बढ़ने लगती हैं। विशेषताएँ। मुद्रास्फीति को थोक सूचकांक में होने वाले परिवर्तन के रूप में मापा जा सकता है, जो कि थोक कीमतों के साप्ताहिक कथनों पर आधारित होते हैं। दूसरा, थोक कीमत सूचकांक में एक लंबे समय के दौरान होने वाली वृद्धि मुद्रास्फीति को दर्शाती है। तीसरा, मुद्रास्फीति की दशा में व्यापार संघ अक्सर ज़्यादा वेतन के लिए परेशान करते हैं, ताकि एक रुपए की क्रय शक्ति की कमी को पूरा किया जा सके।
चौथा, थोक मूल्य सूचकांक यानी कि WPI अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति की दर के सूचकांक के रूप में प्रयोग किया जाने वाला सर्वाधिक लोकप्रिय सूचकांक है। पांचवा, WPI न्यूनतम दो सप्ताह की संभावित समय अवधि के साथ साप्ताहिक आधार पर उपलब्ध होता है। इन सभी गुणों के कारण WPI मुद्रास्फीति का सर्वाधिक मान्य माप है। कृषि उत्पादन सूचकांक, यह मात्रा अनुपातों की एक भारित औसत है। यह कृषि क्षेत्र के प्रदर्शन का एक तैयार कैलकुलेटर प्रदान करता है। इसकी आधार अवधि उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में समाप्त होने वाला तिसाला है। 2003 से 4 में कृषि उत्पादन का सूचकांक 179.5 था। इसका अभिप्राय यह है कि कृषि उत्पादन तीन वर्षों के औसत उन्नीस सौ उन्यासी अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी और उन्नीस सौ इक्यासी बयासी से 79.5 परसेंट बढ़ गया है। मानव विकास सूचकांक। मानव विकास सूचकांक HDI एक ऐसा सूचकांक है जो कि जीवन प्रत्याशा, साक्षरता, शैक्षिक उपलब्धि और दुनिया भर के देश की प्रति व्यक्ति जीडीपी के सामान्य मापों को संयोजित करता है। यह मानव विकास को मापने का एक प्रमाणिक साधन माना जाता है। HDI का मुख्य उपयोग देशों को मानव विकास के स्तर से क्रम देना है, जो कि यह निर्धारित करने का उद्देश्य रखता है कि क्या एक देश विकसित, विकासशील या अर्धविकसित देश है। उत्पादक मूल्य सूचकांक। उत्पादक मूल्य सूचकांक वस्तुओं को बेचने वाले उत्पादकों के विक्रय मूल्यों में औसत परिवर्तन को मापते हैं। इस सूचकांक के गणना के लिए आमतौर पर एक वर्ष में सभी परिवर्तनों के औसत को लिया जाता है। यह उत्पादक के विचार से कीमत परिवर्तन को मापता है। यह उद्योग आधारित उत्पादन के क्षेत्र और प्रसंस्करण आधारित कंपनियों की अवस्था पर ध्यान देता है। सेंसेक्स। सेंसेक्स वह सूचक है जो कि भारतीय स्टॉक बाजार में होने वाले परिवर्तनों को दर्शाता है। यह Bombay stock exchange sensitive index का संक्षिप्त रूप है। इसे 1978-79 के संदर्भ वर्ष या आधार वर्ष के रूप में निर्मित किया गया है। इसमें देश की अग्रणी कंपनियों के 30 स्टॉक शामिल हैं। इन स्टॉकों में परिवर्तन से संपूर्ण स्टॉक बाजार में होने वाले परिवर्तनों को प्रस्तुत करने की आशा की जाती है। सेंसेक्स से उछाल शेयर कीमतों में होने वाली संपूर्ण वृद्धि को दर्शाता है। यह एक अर्थव्यवस्था में प्रमुख उद्योगों के शक्तिशाली प्रदर्शन को भी प्रदर्शित करता है। शेयर कीमतों में वृद्धि उन शेयरधारकों के धन में होने वाली अनुपातिक वृद्धि को दर्शाती है जो स्टॉक बाजार में अपने कोषों को निवेशित कर चुके हैं।